Fundamental of computer. इस चैप्टर के अंतर्गत हमें वो चीजें पढ़ना है जो हर computer स्टूडेंट के लिए बहुत जरूरी हैं, जैसे computer क्या है, कितने प्रकार का होता है, माउस क्या है एवं इसके प्रकार, computer का इतिहास, computer की पीढ़ियां, सीपीयू क्या है, मॉनिटर क्या है, इत्यादि। Computer क्या होता है? Computer बिजली से चलने वाला एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन होता है जो कि इनपुट के रूप में डाटा को ग्रहण करता है और सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम के अनुसार उसे प्रोसेस करके हमें आउटपुट के रूप में प्रदर्शित अर्थात उसका रिजल्ट दिखाता है। Computer का पूरा नाम क्या होता है? C equals common O equals operating M equals machine P equals particularly U equals used T equals trade A equals education R equals research. Computer के प्रकार। Computer मूल रूप से चार प्रकार के होते हैं, जैसे mainframe computer, micro computer, mini computer, super computer.
Mainframe computer.
Computer एक शक्तिशाली computer होते हैं। इनका आकार व कार्य क्षमता मिनी व माइक्रो computer दोनों से ज्यादा होती है। इन computer में हजारों माइक्रो प्रोसेसर का प्रयोग किया जाता है, जिससे इनकी डेटा प्रोसेस करने की गति अत्यंत तीव्र होती है। माइक्रो computer. माइक्रो computer एक ऐसा computer है जिसमें माइक्रो प्रोसेसर इसके सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के रूप में होता है। मेनफ्रेम और मिनी कंप्यूटरों की तुलना में इनका आकार छोटा होता है। कई माइक्रो computer पर्सनल computer भी होते हैं। Mini computer. Mini computer 1960 के दशक के मध्य में दुनिया में पेश किया गया था। यह छोटे कंप्यूटरों का एक वर्ग है जिसका आकार छोटा होता है, लेकिन इनमें बड़े आकार के computer की सभी विशेषताएं होती हैं। मिनी computer को मिड रेंज computer भी कहा जाता है क्योंकि इसका आकार मेनफ्रेम computer से छोटा और माइक्रो computer से बड़ा होता है। सुपर computer. वर्तमान में उपलब्ध कंप्यूटरों में सुपर computer सबसे अधिक तीव्र क्षमता, दक्षता व सबसे अधिक स्मृति क्षमता वाला computer है। आधुनिक परिभाषा के अनुसार वे computer जो 500 मेगाफ्लॉप की क्षमता से कार्य कर सकते हैं, सुपर computer कहलाते हैं। सुपर computer एक सेकंड में एक अरब गणनाएं कर सकता है।